दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है डेली हेल टिप्स पे अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीचे और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी सबी वीडियो की नोटिफिकेशन तुरन मिल सके दोस्तों आज मैं आपका बताऊंगी साइलेंट हार्ट अटैक के लक्षन और उसका इलाज दोस्तों दिल का दोरा इसी दिये पड़ता है कि दिल तक खुन पहुंचने वाली किसी एक क्या फिर एक से अधिक धमनियों में जमे वसा के थक्ये के कारण डुकावट आ जाती है थक्ये के कारण खुन का प्रवा आवरुद हो जाता है खुन नहीं मिलने से दिल की मांसपेशों में ऑक्सिजन की कमी हो जाती है आम तोर पर हार्ट अटेक का पहला लक्षन सीने में जलन या फिर दर्द होना है लेकिन साइलेंट हार्ट अटेक में ऐसा बिलकुल नहीं होता है साइलेंट हार्ट अटेक को ज्यादा खतरनाक माना जाता है इसका कारण ये है कि इसमें मरीज को पता भी नहीं चलता कि उसे हार्ट अटैक हुआ है ऐसे मामलों में दिखाए देने वाले कुछ लक्षन इतने समानिय होते हैं कि मरीज उन्हें नजर अंदास कर देता है इन मामलों में ज्यादतर लोगों की मौत उनकी इसी ना समझी के कारण होती हैं तो फ्रेंक्स इसलिए रोजरमा के समाने लगने वाले इन लक्षनों के बारे में जानकारी ज़रूरी है ताकि आप इने नजर अंदास ना कर सकें तो चलिए जानते हैं सालेंट हैट अटैक आने के लक्षन पेट की समस्या है जिसे की पेट में ग्यास का बनना पेट खराब होना आदी मरीज को बेवजा की ठकावट का होना वो भी बिना चिस्ट पेन की मरीस को अचानक से पसीना आना ये भी सालेंट हैट अटैक का मुक्चे लक्षन हता है इसमें सांस भी फुलने लगती है रोगी की सांसे तेज हुजाती है और वो हाफने लग जाता है गर्दन या फिर जबडे की आस पश्टी कुरुत परिशानी या फिर गले में जगडन जिसे आपने कभी महसूस नहीं किया है तो ये फिर साइलेंट हाट अटैक का संकेत हो सकता है आपको इसके लिए तुरन डॉक्टर से सलहा लिनी चाहिए पीट, हाथ या फिर छाती में दर्द या फिर पेड़ा होना अकसर साइलेंट हाट अटैक पढ़ने वाला संकेत होता है दोस्तों यदि अगर कोई भी लक्षन आपको नया दिखाए दे तो ये चिंता का विशे है इसलिए आपको डॉक्टर से सलहा लिनी चाहिए इसके अलावा वो रोगी जोकि डियाबेटीज, हाई बलड प्रेशर और हाई कुलेस्ट्रा की बीमारी से ग्रस्तित है उन पर भी सालेंट हाट अटैक होने का खत्रा अधिक होता है इसलिए समय रहते मरीज में इन लक्षनों को पहचान पाना ही सही समझदारी होती है ताकि समय रहते रोगी को बचाया जा सके अगर समय रहते मरीज की ECG और इको कार्डियोग्राफी हो गई तो उसकी जान बचाए जा सकती है अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिए और साथ ही इस वीडियो को अपने फैमली और फ्रेंड्स में शेयर भी कीजिए दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगी साइलेंट हाट अटैक के पांच मुख्य कारण क्या होते हैं सबसे पहला तो है ज्यादा ओईली, फैटी और प्रोसेज्ड फुट का सेवन दूसरा है फिजिकल अक्टिविटी ना करना तीसरा कारण है शराब और सिगरेट पीना चोहता कारण है डियाबटीज और मुटापा और पांचवा कारण है स्ट्रेस और टेंशन फ्रेंट्स आपने जान लिए है साइलेंट हाट अटाइक आने के लक्षन और इसके कारण अब हम जानेंगे साइलेंट हाट अटाइक से बचाव के उपायों के पारे में दोस्तों डाइट में सलाद, वेजिटेबल्स ज्यादा शामिल करें रेग्यूलर वॉक, एक्सेसाइज, योगासन करें सिग्रेट, शराब जैसे नशे से दूर रहें खुश रहें, स्ट्रेस और टेंशन से बचें दोस्तों रेग्यूलर मेडिकल चेकप करवाएं जितना हो सके हरी खास पर चलें सुभा कम से कम आधा घंटे तक पैदल चलें धूमरपान और शराब को तुरंट छोड़ दें क्यूंकि दोस्तों ये बड़ी जल्दी साइलेंट हार्ट अटाइक का कारण बनता है इसके अलावा पिसे हुए आवले के चूर्न को दूद में घोल कर दिन में दो बार सेवन करने से हार्ट अटाइक की संभावना कम हो जाती है ग्रीन टी शरीर में मौझूद नसों और धमनियों को ताकत देती है जिससे की शरीर में खून का संचार अच्छी तरह से होने लगता है और हार्ट अटाइक की संभावना भी कम हो जाती है इसमें मौझूद गुन शरीर के रुगों को खत्म करते हैं तो आप अद्रक का सेवन करें या फिर आप अद्रक की चाय का भी सेवन कर सकते हैं दिल के मरीजों को हल्डी का सेवन करना चाहिए क्यूंकि ये शरीर की प्रतीरुदक शम्ता को बढ़ाती है जिससे की आप कई मिमारियों से बस सकते हैं पानी में नीबु को नी चोड़कर कुछ दिनों तक पीते रहने से रिदय की कमजोरी दूर हो जाती है तो दोस्तों ये थे साइलेंट हाट अटाग के एलक्षन कारण और उसका हिलाज आपको और भी हल्प रिलेकेड और हल्दी रिलेक्षनशिप टिप्स चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट mydailyhealthtips.in पर विजिट करिए वेबसाइट के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी जा रही है थार्ण कर दिए अपक्तार को प्रियो आपक्र अपक्र अपक्राण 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 के लागा है